लखनऊ में भले ही कड़ाके की ठंड पड़ रही हो, लेकिन सियासी पारा चढ़ा हुआ है। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं, राजनीतिक दल अपने चुनावी अभियानों की तैयारी के साथ साथ विपक्षी पार्टियों को चोट पहुंचाने में भी लगे हुए हैं। BJP के ओबीसी कैटेगरी के नेता के सपा की तरफ पलायन और फिर मुख्यमंत्री आदित्यनाथ के नेतृत्व पर उठे सवालों के बीच BJP अब जवाबी प्रहार की तैयारी कर रही है। इसका जरिया बनेगी मुलायम सिंह यादव की बहू अपर्णा यादव। विश्वसनीय सूत्रों के मुताबिक शनिवार शाम अपर्णा यादव ने BJP नेताओं से मुलाकात की है और हो सकता है कि वह बहुत जल्द उनके BJP में जाने की आधिकारिक घोषणा भी हो जाए। क्या अपर्णा यादव BJP में आ रही हैं? फिलहाल इस सवाल पर BJP प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी मुस्कुराते हुए कहते हैं, अभी उनके आने की हमारे पास कोई खबर नहीं है, लेकिन वो आएंगी तो हम स्वागत करेंगे। त्रिपाठी कहते हैं, कोई भी भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने के लिए आएगा तो उत्तर प्रदेश को मजबूत करने के लिए आएगा तो हम उनका स्वागत करेंगे। अगर अपर्णा BJP में आती हैं तो BJP के लिए उन्हें जगह देना बहुत आसान नहीं होगा। पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव के बेटे प्रतीक यादव की पत्नी अपर्णा यादव लखनऊ कैंट विधानसभा से समाजवादी पार्टी के टिकट पर 2017 में चुनाव हार चुकी हैं। चुनाव हारने के बाद भी अपर्णा यादव लखनऊ कैंट क्षेत्र में सक्रिय रही हैं। उनकी पहचान एक सामाजिक कार्यकर्ता की भी है। यहाँ ये याद दिलाना जरूरी है कि प्रतीक यादव मुलायम सिंह यादव की दूसरी पत्नी साधना यादव की पहली शादी से हुए बेटे हैं। यहाँ ये याद दिलाना जरूरी है कि प्रतीक यादव मुलायम सिंह यादव की दूसरी पत्नी साधना यादव की पहली शादी से हुए बेटे हैं। मुलायम ने उन्हें अपनाया है और अपना नाम दिया है। योगी आदित्यनाथ के मुख्यमंत्री बनने के बाद उन्होंने उन्हें लखनऊ में अपनी गौशाला में बुलाया था। इस घटना को जबरदस्त मीडिया कवरेज मिली थी। इसे Akhilesh Yadav से उनकी नाराजगी के तौर पर भी देखा गया था। अपर्णा यदि BJP में जाएंगी तो वो लखनऊ कैंट से टिकट चाहेंगी। क्या उन्हें टिकट देना पार्टी के लिए आसान होगा? इस सवाल पर राकेश त्रिपाठी कहते हैं कि BJP में टिकट पार्टी नेतृत्व तय करती है, वही इस पर फैसला लेंगे। अपर्णा यादव के BJP का रुख करने की एक वजह यह भी है कि समाजवादी पार्टी में लखनऊ कैंट विधानसभा सीट से उनका टिकट अभी तय नहीं है, लेकिन BJP के लिए भी उन्हें लखनऊ कैंट से टिकट देना आसान नहीं होगा। कांग्रेस से BJP में आई पूर्व कैबिनेट मंत्री रीता बहुगुणा जोशी इस सीट से अपने बेटे के लिए टिकट मांग रही हैं। रीता बहुगुणा जोशी इस सीट से जीतती रही हैं। कांग्रेस छोड़कर BJP का दामन थामने के बाद उन्होंने 2017 में यहां से चुनाव जीता और फिर 2019 में लोकसभा लड़ने के लिए सीट छोड़ दी। उपचुनाव जीतने वाले मौजूदा BJP विधायक सुरेश चंद्र तिवारी भी यहां से टिकट के मजबूत दावेदार हैं। सपा के ही युवा नेता सौम्या भट्ट इस सीट से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही हैं। सौम्या लखनऊ में एक शिक्षण संस्थान चलाती है और उनकी पहचान भी एक सामाजिक कार्यकर्ता की है। सौम्या को डिंपल यादव और Akhilesh Yadav का करीबी भी माना जाता है। इसकी पुष्टि करते हुए वे कहती हैं, अपने काम के जरिए मैं डिंपल जी के करीब हूँ।
अपर्णा यादव के समाजवादी पार्टी छोड़कर BJP की तरफ जाने की चर्चाओं पर टिप्पणी करते हुए सपा के एक नेता कहते हैं, अपर्णा समाजवादी पार्टी में बहुत सक्रिय भी नहीं थी, उन्हें पार्टी की नीतियों और नेतृत्व पर भरोसा नहीं था। वहीं राजनीतिक हलके में यह भी चर्चा है कि अपर्णा और डिंपल के बीच संबंध बहुत अच्छे नहीं हैं। हालांकि सार्वजनिक तौर पर कभी भी डिंपल ने अपर्णा को लेकर टिप्पणी नहीं की है। माना जा रहा है कि डिंपल की करीबी महिला नेता को पार्टी में बढ़ावा दिए जाने से भी अपर्णा असहज हो सकती हैं।